Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार वाली सब्ज़ी की रेसिपी, जो कि है Mashroom, पालक और paneer और Corn की रेसिपी। और ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनी कि मुझे थंबनेल के लिए भी, फ़ोटोज़ के लिए भी बची नहीं। हम चार लोग मिलके सभी के सभी चट कर गए। तो आप भी इस वीडियो को ज़रूर बनाइएगा। और ये जो सब्ज़ी बनी उसके पीछे की भी एक स्टोरी बताऊंगी कि ये सब्ज़ी मैंने कैसे बना ली। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पसंद आएगा तो शेयर और सब्सक्राइब करके जाइएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने लिया है एक गिलास के आसपास पानी। इसमें मैं आधा किलो पालक साफ़ किया हुआ इसमें डाल दी हूँ और इसको हम ब्लांच कर लेंगे अभी। तो ये सब्ज़ी हमारी बन गई क्योंकि हमारे पास सब्जियाँ नहीं थी, घर में ख़त्म हो गया था। मम्मी पापा अभी आए थे, ऐसे हम दोनों ही रहते हैं। तो थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ थी, ख़रीदा हुआ था, ख़त्म होने वाला था, संडे नहीं आया था, तो सभी चीज़ें थोड़ी थोड़ी बची थी। एक पैकेट Mashroom दो लोगों के हिसाब से मैंने लेके आया था। और paneer हमने घर पे बनाई थी थोड़ी सी, सौ ग्राम के आसपास।
Sweet corn हमेशा फ्रोज़न वाला मेरे फ्रिज में होता है, मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पे देसी वाला पैकेट में बंद मिलता है, Sweet corn नहीं मिलता है, तो मैं इसे पटना से लेके आती हूँ। तो पालक आधा किलो और बाकी सब चीज़ें मिला के मैंने सोचा एक ही सब्ज़ी बना लेते हैं। मेरे हस्बैंड को पसंद आती है Mashroom, बेटे को पसंद आती है paneer, तो हमने दोनों को ही मिक्स करके एक सब्ज़ी बना दी अलग-अलग के जगह पे। सबको क्वांटिटी भी हो गई और सभी को टेस्टी भी लगा। आरव को मैंने paneer और Corn चुन चुन के दे दिया, Mashroom साइड करके।
तो Mashroom को भी मैंने धो के इसको अच्छे से थोड़ा सा तेल में सौटे कर लिया नमक डाल के। और paneer को भी हम थोड़ा सा घी में सौटे करेंगे इसको। तो ये घर का बना हुआ ही paneer है, मार्केट का नहीं है। तो हल्का सा ही करना है, हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है paneer को। मुझे पर्सनली पसंद है इस तरह से थोड़ा सा भुना हुआ paneer, आप चाहिए तो स्किप कर सकते हैं इसे। और इन सबको हम निकालेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, पालक के जो पानी बचा था उसको आप फेंकिएगा नहीं, उसको हम अभी यूज़ करेंगे सभी चीज़ों में। तो एक कटा हुआ मैंने प्याज लिया है। अभी मैंने थोड़ा सा ना पालक जिसमें बॉईल किए थे वही वाला पानी डाल दे रही हूँ इसमें। और एक बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है, ये हमारी ग्रेवी के लिए है। आप चाहे तो सभी चीज़ों को बहुत बारीक चॉप करके कर सकते हैं, बट मेरे पास अदरक लहसुन का पेस्ट था नहीं, तो अलग सा थोड़ा सा बनता नहीं। इसके लिए मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक एक इंच के आसपास, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, एक तेज़पत्ता और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक प्याज, एक टमाटर के साथ में हम इसे बॉईल कर लेंगे, मतलब हम इसे पका लेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देती हूँ जिससे टमाटर और हमारा जो प्याज है ना वो थोड़ा गल जाए। और इसमें मैं चार हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप तीखा अपने हिसाब से डालिए, हम लाल मिर्ची कम खाएंगे इसके लिए।
हम अभी हरी मिर्ची का इसी में यूज़ कर लेते हैं और उसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आता है, तो आप ज़रूर यूज़ करें हरी मिर्ची, फ्रेश भी होता है। हमारा प्याज बन के रेडी हो गया था, उसको हमने तेज़पत्ता और बाकी चीज़ें निकाल के उसको हम पीस लेंगे। इसके बाद मैंने एक दो चम्मच तेल लिया है सरसों का ही, इसमें मैंने थोड़े से जीरा, एक तेज़पत्ता, एक Star phool, थोड़ी सी दालचीनी, दो हरी इलायची और एक लाल मिर्च मैंने डाल के तड़का लगा लिया। उसके बाद हमने जो मसाला पीसा था उसको हम इसमें डाल देंगे टमाटर प्याज का। मुझे Palak paneer भी बनाती हूँ ना तो भी मुझे इस तरह के मसाला जो रहता है ना वो बनाना पसंद है पीस के, और हल्का सा दरदरा है ये मसाला, एकदम फाइन पेस्ट नहीं है। हमने प्याज टमाटर को दरदरा पीसा है। इसमें मैं हल्दी और थोड़ा एक चम्मच मैंने डाला था धनिए का पाउडर और मिर्ची अपने अकॉर्डिंग आप डाल दें, कितना तीखा खाते उस हिसाब से। इतना ही चीज़ें डाली है। और उसके बाद थोड़ा सा मैंने पालक वाला ही पानी पीस के रखा है साइड में, तो उसी पानी को धो के इसमें डाल दिया है। पाँच छः मिनट तक हम मसाले को भून लिए हैं। उसके बाद मैंने इसमें पालक के प्यूरी को डाल दिया है। तो इस तरह से हम इसका ग्रेवी मसाला तैयार करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है।
एक कारण और होता है इसे पीस के बनाने का, क्योंकि मेरा बेटा प्याज और टमाटर नहीं खाता तो इस तरह से खा लेता है। आजकल के कई बच्चे नहीं खाना चाहते, तो आप इस तरह से बना के खिला सकते हैं।
तो हमने एक बार मिक्स कर लिया, उसके बाद आप नमक डाल दें। तो नमक मैं दो तीन बैच में डाली हूँ, तो आप ध्यान दीजिएगा कि आप कितना नमक खाते हो उस हिसाब से डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने सौ ग्राम के आसपास मकई भी डाल दिया, लगभग आधा कप के आसपास था। और साथ में paneer और Mashroom जो भून के रखा था उसे भी मैंने डाल दिया है। पालक के डालने के बाद ही, क्योंकि अब हम इसके साथ में हम पालक की ग्रेवी को पकाएंगे। अगर पहले ही पालक की ग्रेवी को हम पहले पका लेंगे तो ज़्यादा पक जाएगा वो। तो अब हम इन सब्जियों के साथ में हम इसे पकाएंगे। हम इसमें एक छोटा चम्मच Kasuri methi भी डाल दे रहे हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ में घर का ही दो बड़ा चम्मच मैं दही डाल रही हूँ, हल्की सी खट्टी है, ज़्यादा खट्टी नहीं डालिएगा, मलाई के साथ में ही है। दही डालने से ना पालक की जो अलग से एक कड़वापन होती है ना वो चली जाती है। तो आप जब भी पालक की इस तरह की सब्ज़ी बनाएं ग्रेवी वाला तो उसमें दही थोड़ा सा ज़रूर डालें, उससे ना इसकी वो वाली चली जाती है टेस्ट कड़वाहट वाली। इसमें आप पानी डाल दें आप अपने हिसाब से कितना आप डालना चाहते हैं, और उसमें हम अब इसको पाँच आठ मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आप ढक्कन हटा के आप इसको चेक कीजिएगा ना तो आपकी सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा पालक का, और कलर इसका भी बहुत अच्छा आता है। मैं पर्सनली पालक को थोड़ा आठ छः आठ मिनट पकाने के बाद ही पसंद करती हूँ खाना। इसमें हम आधा छोटा चम्मच घर का बना हुआ ही गरम मसाला डाल दिए हैं, आप मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा सब्जी बन के रेडी हो गई है। आपकी इसकी थिकनेस कितनी रखनी है वो आपके ऊपर है। हम आज इसे रोटी के साथ खाएंगे, रोटी पराठा जिसके साथ खाना है खा सकते हैं।
इसके ऊपर एक तड़का लगाएंगे। तो एक चम्मच घी में मैंने थोड़ा सा अदरक और थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, कश्मीरी लाल मिर्च, और ऊपर से डाल देंगे। इसको आप और फ्लेवरफुल बनाने के लिए ना इसमें आप स्लाइस किया हुआ लहसुन भी काट के फ्राई करके डाल सकते हो, उससे टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। हमारी सब्जी बनके रेडी हो गई है और आप इसे रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप इसे बनाइए, खाइए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को भी जरूर दबा लीजिएगा जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ में।